चलिए आपको पाथरी के पुराने बुजुर्ग की ज़ियारत कराते हैं, आइए।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इसी तरह हम लोग हर रोज़ नई दरगाह पर जाकर ज़ियारत करते हैं और आपको भी करवाते हैं। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे, पसंद आए तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में शेयर कीजिए और कहीं पर कुछ कमी हो तो हमारी रहनुमाई कीजिए, हम आपके मुंतज़िर रहेंगे और कमेंट्स करके हमारी हौसला अफजाई कीजिए।
हज़रत सैयद Shah Mohammad Shibli Qadri रहमतुल्लाहि ताला अलैह, आप Pathri Sharif के अंदर सबसे पहले आए हुए बुज़ुर्ग हैं।
आपकी शान में।
ये जो रोड आप देख रहे हैं इधर से, ये रोड पहले यहाँ से नदी बहा करती थी।
हम्म। अच्छा।
नदी थी, गोदावरी नदी की एक शाख थी।
अच्छा।
हमेशा इसमें पानी रहा करता था। जो ज़ायरीन आते थे हज़रत की मुलाकात के लिए तो उनको पानी से तैर कर आना पड़ता था। और हज़रत का चराग, कहाँ चराग लाओ, वो चराग है हज़रत का, वो चराग पानी में जला करता था।
हम्म, यहाँ पर। हम्म। सुभान अल्लाह।
नदी से पानी लाकर उस चराग में डालते थे, उसको जला देते थे, रात भर पानी में वो चराग जलता था। ये हज़रत की ख़ास करामत है। हज़रत पाथरी के जो है तो वो पुराने हैं, 600 बरस आपको हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह।
सुभान अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह।
हज़रत अब्दाल साहब जब यहाँ से आए तो यहाँ के सिंह पर रुक गए थे।
अच्छा।
सिंह मतलब यहाँ रैनापुर एक ये गांव है, छोटा सा कस्बा है रैनापुर, वहाँ पर हज़रत की इनामी ज़मीन भी है, तो वहाँ पर हज़रत बैठ गए थे।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
और वहाँ से आपके एक मुरीद को भेजा गया कि जाकर हज़रत की जो है तो इजाज़त लेकर आओ कि हमको Pathri शहर में रहने के लिए आना है।
अच्छा।
तो हज़रत के पास वो मुरीद आए, तो हज़रत ने जो है तो उनके हाथ में प्याला पानी से लबरेज भरकर दे दिया।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
कहा कि हुजूर ये क्या है? कहा जाओ अपने पीर साहब को बता दो, अब्दाल साहब को बता दो, समझ जाएंगे।
हाँ। हाँ।
गए तो अब सरकार अब्दाल साहब देखकर मुस्कुराए और उस प्याले के अंदर गुलाब के फूल डालकर वापस भेज दिया।
हम्म। सुभान अल्लाह।
फिर वो मुरीद फिर लेकर यहाँ पर आए, कहा कि हुजूर देखकर ये भी मुस्कुराए, कहा कि ठीक है हज़रत से कहो हमारा सलाम अर्ज करना और उनको बुला लेना, इजाज़त है कह देना।
हम्म। हम्म। हाँ। सुभान अल्लाह।
सरकार यहाँ पर आ गए, मुलाकात हुई, मुसाफा और मुआनका वगैरह हुआ।
हम्म।
हज़रत ने आपको जो जहाँ पर हज़रत का हरम पाक है वहाँ की जगह आपको अता की कि हज़रत आप यहाँ पर क़याम कर सकते हैं।
हाँ। सुभान अल्लाह।
अब मुरीद ने सरकार से पूछा कि हुजूर ये प्याले का किस्सा क्या है, पानी लेकर आए, फूल डाल दिया गया, मेरे समझ में नहीं आया।
हम्म। हाँ। हाँ।
तो सरकार ने कहा कि शिबली साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे औलिया इकराम हैं, ये एक बाग है, उसके अंदर पूरा जो है तो फूलों से लबरेज है, कटोरा यानी एक बाग है, ये पाथरी है वो, और पानी भरा हुआ यानी यहाँ पर तमाम औलिया इकराम है।
अच्छा। सुभान अल्लाह। हाँ। हाँ। बाग बाग हाँ। हाँ। अच्छा।
अब आपको जगह नहीं है यहाँ पर, सब सैराब है यहाँ पर, आपके लिए अब कोई जगह नहीं है।
सैलाब है। हाँ। हम्म।
तो सरकार ने फूल गुलाब का डाल दिया उसमें, कहा कि ये कटोरा अब नूयत बदल गई उसकी, कटोरा जो है तो बाग बन गया, वो पानी में तमाम किस्म के फूल हैं लेकिन गुलाब नहीं है, वो गुलाब हम हैं।
अच्छा। अच्छा। हाँ। हाँ। अच्छा। अच्छा, सुभान अल्लाह, सुभान।
ये कहकर हज़रत ने आपको समझाया तो आपकी समझ में आई और आप जो है तो फिर हज़रत को इजाज़त दिए और अपना चराग जो पानी में जला करता था, तो मुरीद ने देखा, कहा कि हुजूर आखिर क्या बात है?
हाँ।
कहा कि ये हमसे भी कहीं दर्जा आला हैं, ये अब्दाल हैं, ये अल्लाह के लाडले हैं, बहुत प्यारे हैं, अल्लाह की रहमतें हमा वक्त इन पर होती है, इनके दर्जात में हमसे बुलंद है।
अच्छा। हाँ। सुभान अल्लाह। हम्म। अच्छा।
तो ये मुरीद आपके बाजू में है।
अच्छा, ये जो मुझे हाँ।
हाँ, ये साहब ने आपसे पूछा कि हुजूर ये हज़रत कौन है जो आप जो है तो उनसे इतना मुतासिर हुए हैं? तो रात भर जाकर जब इन्होंने देखा कि रात का तीसरा पहर गुजरने के बाद आसमान के नूर से बड़े बड़े गोले भरे हुए हज़रत के जिस्म मुक़द्दस पर पड़ रहे हैं, नूर की बारिश हो रही है, इन्होंने अपनी आंखों से देखा है। फिर आपने देखकर फिर हज़रत की कदम बोसी के लिए गए, कहा कि हुजूर जैसा हमने सुना था वैसा ही आपको पाया। फिर हज़रत शिबली सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अपने मुरीद से कहा कि बेटा अब मेरे चराग की कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर बड़ा हेलोजन आ गया है। अपना चराग आपने बंद किया और ज़मीन फट गई और आप जिंदा अंदर समा गए।
सुभान अल्लाह।
और अपने मुरीद से कहा कि बेटा जब तक कुरान पाक की तिलावत की आवाज़ आती रहेगी तो तब तक समझना कि हम जिंदा है। जिस दिन कुरान पाक की तिलावत की आवाज़ बंद हो जाएगी अब्दाल साहब को इत्तला दे देना।
अच्छा।
तो वैसा ही हुआ, कई बरस कुरान की तिलावत की आवाज़ अंदर से आती गई, मुरीद यहाँ पर बैठकर उनकी खिदमत करते थे। फिर जिस दिन आवाज़ बंद हो गई तो जाकर अब्दाल साहब से इत्तला दी। अब्दाल साहब आकर जनाजे की नमाज अदा की और हाँ, हज़रत की जो है तो मज़ार अक़दस को आपने तैयार बनाया और यहाँ पर पहला संदल अब्दाल साहब ने चढ़ाया था।
सुभान अल्लाह।
तो इन उनके बाद जैसे अब्दाल साहब आ गए तो ज़ायरीन का हुजूम जो है तो अब्दाल साहब की तरफ चला और हज़रत की जो है तो मज़ार ऐसी ही रह गई, मतलब यहाँ पर बहुत कम ज़ायरीन आते थे।
हाँ, जो
फिर उसके बाद हम लोग ने ये कहा कि जब सबसे पुराने बुज़ुर्ग हैं, यही तो मेन असल जड़ है जो सबसे पहले पाथरी में आकर इस्लाम को फैलाया इन्होंने। उसके बाद इस्लाम की जो है तो बका को इस्माइल कादरी साहब ने बरकरार रखा। तो हमने इनके आस्थाने को जो है तो और थोड़ा सा खिदमत करके साफ़ सफाई किया और ये हमारे सैयद ज़रीफ़ुल कादरी साहब हैं, इनको यहाँ पर खिदमत के लिए मुकर्रर कर दिया हमने।
कभी कर ली। सुभान
आइए ज़ियारत कर लीजिए हज़रत।
करो।
चलिए ज़ियारत करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
हाँ, निकाल के फिर काटो।